साथियो मराथिक और क्लासिकल लेंग्वेज का दर्जा मिलने से मराथी भाषा के अध्यन को बढ़ावा मिलेगा इसे रिसर्च और साइट्य संग्रह को बढ़ावा मिलेगा सबसे महतोपुर्ण बात यह है कि भारत की उनिवर्सिटीज में मराथी भाषा के अध्यन की सुविदा मिल सकेगी केंद्र सरकार के फैसले से मराथी भाषा के विकास के लिए काम करने वाले संगर्णों, ग्यक्तियों और छात्रों का बढ़ावा मिलेगा इससे सिक्षा और रिसर्च के ख्षेतर में रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथ को आजहती के बाद देश में पहली बार ऐसी सरकार मनी है जो मात्रु भाषा में पढ़ाई को महत्मत देती है मुझे आद है मैं बहुत साल पहले एक बार अमेरिका गया तो एक परिवार में मुझे रुखना था और मुझे उस परिवार की एक आदत मरे मन को छुग गई मुल वो तेलु को परिवार था तिक उनके घर में नियम था लाइग तो अमेरिकन थी, जीवन तो वही का था लेकिन नियम था कि कुछ भी हो जाए शाम को खाना खाते समय टेबल पर परिवार के सब लोग साथ बैठेंगे और दूसरा था शाम को खाना खाते समय परिवार का एक भी व्यक्ति तेलुगू भासा के जवा एक भी भासा बोलेगा नहीं उसके कान वहाँ जो बच्चे पैदा हुए तो भो भी तेलुगू बोल लेते थे मैंने देखा हैं मास्टिन परिवास में जाएंगे तो आज भी सहज रुप से आपको मराठी भासा सुनने को मिलेगी बाकी लोगों कैसा नहीं है छोड़ देते हैं फिर उनको हेलो हाँ करने मजा जाता है साथियों नई नेशनल एड़ुकेशन पॉलिशी के तहत अब मराठी में भी मेडिकल और इंजिनेरिंगी पढ़ाई संभव हुई है इतना ही नहीं मैंने सुप्रीम कोड के जजीज के सामने रिक्वेस्ट की थी मैंने कहा एक गरीब आदमी आपकी अदालत में आता है और आप उसको अंगरी जी में जज्जमेंट देते हैं वो बिचरा क्या समझेगा क्या दिया है आपने और मुझे खुशी है कि आज हमारी जो जज्जमेंट है उसका जो ऑपरेटिव पार्ट है वो मात्रु भाषा में दिया जाता है मराथी में लिखी साइन्स, एकोनोमिक्स, आर्ट, पोईट्री और तमाम विश्वों की कताबों की उपलब्द होती रही है और बढ़ रही है हमें इस भाषा को वेहिकल ऑफ आइडियाग बनाना है ताकि हमेशा जीवन्त बनी रहे हमारा प्यास होना चाहिए कि मराथी साहिति के रच्राए जादा से जादा लोगों तक पहुंचे मैं चाहता हूँ कि मराथी भाषा ग्लोबल आडियंस तक पहुंचे